आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel. आज हम पढ़ने लगे हैं eng512 का lesson number 32, adult versus child bilingualism. Previous chapter में भी हमने इसी टॉपिक के बारे में डिस्कशन की थी और इस चैप्टर में हम 169 से 173 तक टॉपिक्स कवर करेंगे। जो टॉपिक है हमारे पास वो है language maintenance and shift, revitalisation, language and identity, post colonial and hybrid identity and language ideologies. सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने फिशमैन का कॉन्सेप्ट बताया हुआ है। फिशमैन का ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि जो लैंग्वेज की स्टडी है, लैंग्वेज मेंटेनेंस की, लैंग्वेज शिफ्ट की, एक तरफ अगर देखा जाए तो ये लैंग्वेज यूजेज पे डिपेंड कर रही होती है और दूसरी तरफ ये जो साइकोलॉजिकल और सोशल और कल्चरल प्रोसेस होते हैं ये इस चीज़ पे डिपेंड कर रही होती है, यानी ये भी लैंग्वेज की मेंटेनेंस या लैंग्वेज की शिफ्ट पे असरअंदाज हो रहे होते हैं। अब यहाँ पे आगे उन्होंने कुछ कंडीशंस बताई हुई हैं। लैंग्वेज जो शिफ्ट या लैंग्वेज मेंटेनेंस होती है ना, ये ऐसी नहीं हो जाती बस, इसके लिए कुछ कंडीशंस होती हैं जिनका होना ज़रूरी होता है। लैंग्वेज शिफ्ट के लिए कौन सी कंडीशन है, सोसाइटी के अंदर कौन सी कंडीशंस का प्रेजेंट होना ज़रूरी है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे इन्होंने थ्री कंडीशंस बताई हुई हैं। सबसे पहले तो एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में हम कब शिफ्ट करेंगे, जब उसके अल्टरनेटिव में कोई दूसरी लैंग्वेज मौजूद होगी। तो सबसे पहले आ, किसी और लैंग्वेज की कोई एग्जिस्टेंस यानी bilingualism सोसाइटी में होना ज़रूरी है। Differences in power, value and status conferred on each of the two language that lead the group to maintain or abandon the some home language. अब ये जो पावर रिलेशंस होते हैं, पावर का कॉन्सेप्ट होता है कि एक लैंग्वेज को ज़्यादा प्रेस्टीज हासिल है, तो अगर उस लैंग्वेज को जो नेटिव स्पीकर हैं वो उनकी वो अपनी लैंग्वेज को मेंटेन रखेंगे, वो शिफ्ट नहीं होंगे किसी दूसरी लैंग्वेज में, क्योंकि उनकी लैंग्वेज को ऑलरेडी ज़्यादा प्रेस्टीज हासिल है। उसके बरक्स जो दूसरी लैंग्वेज के स्पीकर हैं वो कोशिश करेंगे कि वो ये वाली लैंग्वेज अडॉप्ट कर लें, इस लैंग्वेज की तरफ वो शिफ्ट कर लें, क्योंकि इस लैंग्वेज को ज़्यादा प्रेस्टीज हासिल है और इलीट क्लास की ये लैंग्वेज है। और जिस तरह पाकिस्तान में इंग्लिश लैंग्वेज को कोई भी अच्छी जॉब करनी है तो हमारी इंग्लिश अच्छी होनी ज़रूरी है। इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन वगैरह के लिए इंग्लिश अच्छी होना ज़रूरी होती है। तो इस तरह इंग्लिश को ज़्यादा प्रेस्टीज हासिल है तो ऑटोमेटिकली जो बाकी लैंग्वेजेस के स्पीकर हैं वो शिफ्ट करते हैं अपनी लैंग्वेज को इंग्लिश की तरफ। Pressure in political, economic and societal from one of the one of the two language groups. इस तरह प्रेशर होता है, पॉलिटिकल प्रेशर होता है, इकोनॉमिक होता है, सोशल प्रेशर होता है। अब जो लैंग्वेज को ज़्यादा मतलब कि इकोनॉमिक ये होता है ना कि कैरियर अपॉर्चुनिटीज़, जिस तरह हमने ऊपर वाले एग्जांपल पे पढ़ा जॉब्स वगैरह अच्छी मिलती हैं, इंग्लिश अगर आपको अच्छी आती हो तो इस तरह फिर वो लोग ऑटोमेटिकली इंग्लिश की तरफ जाते हैं। सोशल फॉर्म अच्छा समझा जाता है हमारी सोसाइटी के अंदर, इंग्लिश स्पीकर जो होते हैं उनको ज़्यादा प्रायर समझा जाता है। तो ये सारा जो प्रेशर होता है ये भी एक शिफ्ट का बायस बनता है। The process of language shift among immigrants population tend to take place over three generation in countries such as United State और ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे उन्होंने यूनाइटेड स्टेट और ऑस्ट्रेलिया की एग्जांपल दी हुई है कि वहाँ पे जो लैंग्वेज शिफ्ट है वो ओवर थ्री जनरेशन तक होती है। In situation of the language shift form and uses are reduced.
And eventually this leads to group shifting shifting their use of one language to another. यानी पहले लैंग्वेजेस के ना जस्ट कुछ फॉर्म्स शिफ्ट होना शुरू होती हैं, कुछ वर्ड्स हम किसी दूसरी लैंग्वेज से बोरो कर रहे होते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता करते लैंग्वेज को कम्प्लीटली हम दूसरी लैंग्वेज में शिफ्ट कर लेते हैं। In cases of minoritized language they may leads to language death. अच्छा, ये वाला इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है, ये वाला क्विज में भी पूछा गया था। माइनॉरिटाइज लैंग्वेज यानी कि जो लैंग्वेज माइनॉरिटी में होती है, जो बहुत थोड़े जिनके स्पीकर्स होते हैं, तो वो लैंग्वेज अगर शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाए ना, उन लैंग्वेज में शिफ्टिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाए, तो वो बहुत जल्दी लैंग्वेज डेथ का बायस बनती हैं। तो ये आपने हाईलाइट कर लेना है कि in case of minoritized languages this may lead to language death. The language maintenance of minority minority group has not looked upon favorably, whereas the language maintenance of majority group has been considered natural and uninteresting. अच्छा, यहाँ पे उन्होंने ये बताया हुआ है कि जो माइनॉरिटी ग्रुप्स होते हैं, जिस जिन लैंग्वेजेस के स्पीकर बहुत थोड़े होते हैं, उनकी लैंग्वेज को मेंटेन करने के लिए इतना कोई आ, मतलब कि उसको इनकरेज नहीं किया जाता। लेकिन जो मेजोरिटी ग्रुप्स होते हैं ना, जिस जिन लैंग्वेजेस के स्पीकर ज़्यादा होते हैं, तो ऐसी लैंग्वेजेस अगर शिफ्ट होना स्टार्ट हो गई हैं तो उनकी मेंटेनेंस के लिए बाकायदा स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं, उनको मेंटेन रखने पर तवज्जो दी जाती है, उसके लिए पूरा एक यानी कि प्लानिंग की जाती है। For example in the United State what has become known as transitional bilingualism. जिस तरह इन्होंने यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट की एग्जांपल दिया कि वहाँ पे ट्रांजिशनल bilingualism का कॉन्सेप्ट इसीलिए मुतारिफ़ करवाया गया था एजुकेशनल प्रोग्राम के अंदर कि जो माइनॉरिटीज़ की लैंग्वेज होती हैं उनको इनकरेज किया जाए, जो स्पेनिश स्पीकिंग चिल्ड्रन हैं तो वो इंग्लिश में आ, कर सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं अपनी कम्युनिकेशन के दौरान। अब यहाँ पे उनकी लैंग्वेज को प्रमोट किया जा रहा है, मेंटेन रखा जा रहा है, लेकिन वो इंग्लिश लैंग्वेज में भी शिफ्ट कर सकते हैं। लैंग्वेज रिवाइटलाइजेशन, अच्छा यहाँ पे उन्होंने बहुत डिटेल्स इसके बारे में बताया हुआ है, इसका मैं आपको आसान लफ्ज़ों में कॉन्सेप्ट बताती हूँ कि लैंग्वेज रिवाइटलाइजेशन बेसिकली होती क्या है। लैंग्वेज को सेव करने के लिए जो स्ट्रेटजीज़ बनाई जाती हैं लैंग्वेज को, लैंग्वेज की मेंटेनेंस के लिए। अब एक लैंग्वेज डेथ का शिकार हो रही है, आ, मतलब ख़तरा है कि लैंग्वेज डेथ हो जाएगी क्योंकि लैंग्वेज शिफ्टिंग प्रोसेस बहुत रैपिडली और बहुत क्विकली हो रहा है, लैंग्वेज शिफ्ट का मतलब कि हो रही है लैंग्वेज शिफ्टिंग, तो उसके लिए जो स्ट्रेटजीज़ बनाई जाती हैं लैंग्वेज को मेंटेन रखने के लिए, तो उसको कहते हैं language revitalization. The change from description of language shift situation to diagnosis and action is the purview of what Fishman has called reversing language shift. Language shift को रिवर्स करने के लिए ये वाला भी एमसीक्यूज में आया हुआ था, R L S and other have called language revitalization. In Fishman's graded intergenerational description scale, Fishman ने कॉन्सेप्ट दिया था graded intergenerational description scale. Highlight कर लें, ये वाला एमसीक्यूज में आया हुआ था, गेट्स उन्होंने दिया हुआ था, इसकी एब्रीवेशन हमने इसकी फुल फॉर्म बतानी थी। अब इसमें उसने ना फिशमैन ने एट कुल बताई हैं, कैटेगरीज बताई हैं कि एट जिस तरह यानी कि जो स्टेज एट होगा वहाँ पे जितने भी आल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ हैं उनमें इंग्लिश, उनमें वो लैंग्वेज यूज़ होती हो। फिर जो सेवन्थ होगा उसमें जस्ट मीडिया में और गवर्नमेंट में यूज़ होती है, जिस तरह पाकिस्तान में होता है। फिर उससे जो काम होगा वो जस्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। तो इस तरह स्टेज वाइज उसने बताया हुआ है और उसने यहाँ पे ये बताया कि अगर स्टेज सिक्स से लोअर लैंग्वेज पहुँच चुकी है तो इसका मतलब है कि लैंग्वेज को बरकरार रखना मुश्किल हो जाएगा। आगे हमारे पास है लैंग्वेज एंड आइडेंटिटी। इसका ये मतलब होता है कि किसी भी लैंग्वेज को जो स्पीकर होते हैं ना वो अपनी टोन से और यानी ना वो अपनी लैंग्वेज जब वो बोल रहे होते हैं ना तो वो अपनी एक आइडेंटिटी शो कर रहे होते हैं। जिस तरह पाकिस्तान की एग्जांपल ले सकते हैं कि अगर कोई सराइकी स्पीकर है और वो जब उर्दू बोलेगा तो हम उसकी जो टोन है, उसका जो रिथम, वो जिस तरह से बोल रहे हैं ना, उसका जो अंदाज़ है, उससे हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि इसकी जो नेटिव लैंग्वेज है वो सराइकी है। तो इस तरह लैंग्वेजेस जो होती हैं वो हमारी आइडेंटिटी को कंस्ट्रक्ट कर रही होती हैं। Nationalist ideologies through the throughout the world continue to link language to identity unidirectionally, uh, direction, directionally. Language as constructed is not only a simple identity maker but is capable of generating imagined com- communities of constructing particular loyalties. Language then as much more than semiotic and symbolic function. यानी लैंग्वेज सिर्फ ये नहीं है कि सिमियोटिक और सिंबॉलिक फंक्शन नहीं है just language, it also has been a rhetoric function, बल्कि इसके रेटोरिकल फंक्शंस भी होते हैं used to discursively construct identities and solidarity, जो कि आइडेंटिटी और सॉलिडारिटी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, उनको कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं। There is a reciprocal role between language identity, इनके दरमियान रेसिप्रोकल रोल है लैंग्वेज के दरमियान और आइडेंटिटी के दरमियान। That language use influences the identity formation of the group, while at the same time the identity of the group influences the pattern of the attitudes and language use. यानी हमारी जो आइडेंटिटी है, जो हमारी लैंग्वेज है वो हमारी आइडेंटिटी को कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्ट कर रही है और जो हमारी आइडेंटिटी है वो हमारी लैंग्वेज को कंट्रीब्यूट कर रही है, लैंग्वेज यूजेस को कंट्रीब्यूट कर रही होती है। तो ये एक रेसिप्रोकल इनके दरमियान रिलेशनशिप है। तो ये वाला एमसीक्यूज में आ सकता है कि लैंग्वेज और आइडेंटिटी के दरमियान जो रिलेशनशिप है किस टाइप का, तो आपने बता देना कि वो रेसिप्रोकल है। Post-colonial, uh, post-colonial identity involves not only sameness but by extension otherness and development of the hybrid identities which involve plural language practices. Hybrid identities are, Holt and Gibbons says, an attempt to link or acknowledge the past in the light of different cultural environment rather than a mark of disloyalty. ये वाला हाईलाइट कर लें कि हाइब्रिड आइडेंटिटीज क्या है, हॉल्ट एंड गिबन्स ने इनको किस तरह से डिस्क्राइब किया हुआ है। The construction of these multiple and hybrid identities rest on multiple factors beyond language such as race, social class, age, generation, sexual orientation, geographical situation and institutional affiliation. तो ये सारे जो फैक्टर्स होते हैं ये इन आइडेंटिटीज़ जो हाइब्रिड आइडेंटिटीज़ हैं इनकी कंस्ट्रक्शन पे असरअंदाज हो रहे होते हैं।
आगे हमारे पास है लैंग्वेज आइडियोलॉजीज़। लैंग्वेज आइडियोलॉजीज़ का मतलब है ना लैंग्वेज से रिलेटेड कुछ बिलीव्स होते हैं, कुछ वैल्यूज़ होते हैं हर लैंग्वेज से रिलेटेड सोसाइटी के अंदर। Language ideologies represent the cultural system of the ideas about social and linguistic relationship in addition to political and moral interest. Attitudes, values and beliefs about language are always ideological and enmeshed in uh, social system of domination and subordination of group relating to ethnicity, class and gender. One of the most popular ideologies is precisely that there is or that there has to be a link between language and identity. ये भी एक आइडियोलॉजी है कि लैंग्वेज और आइडेंटिटी के बिटवीन एक लिंक होता है। But it is important to recognize that this is a result of the homogenizing work of the school in imposing a national standard. The link of uh, uh, Bourdieu concept of linguistic practices as symbolic cap- capital. The symbolic capital is distributed unevenly in the speech community, and as such there is a symbolic violence between the dominant ideas are naturally assumed and oppressed recognize the uh, dominant group as superior. यानी कि जो किसी भी सो, किसी भी सोसाइटी के अंदर जो डोमिनेंट ग्रुप्स होते हैं उनकी एक अलग लैंग्वेज होती है, उनका एक अलग अंदाज़ होता है लैंग्वेज यूज़ करने का। जिस तरह आप एग्जांपल ले सकते हैं कि आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अगर स्पीच कर रहा होगा तो उसकी जो स्पीच होगी वो एक अपना एक फेस को, अपने एक इमेज को बरकरार रखते हुए लैंग्वेज का इंतखाब करेगा। Bolmont says that linguistic ideologies are produced and reproduced through what people say and do not say and do what do not do through language itself. तो ये बॉलमट का कॉन्सेप्ट था। The study of language ideologies focuses then on so, uh, socio-historical, socio-political and socio-economic conditions that affect the production of social meaning in relationship to language and uh, to discourses. तो जो study of the language ideologies है वो किस चीज़ पे फोकस करती है यहाँ पे ये बताया गया है। The social context can prevent individuals from accessing certain linguistic resources or adopting new identities. तो ये लैंग्वेज और आइडियोलॉजीज का रिलेशनशिप था। I hope so आपको लेक्चर की समझ आई होगी। इस चैप्टर में आपने जस्ट ये याद करना है कि लैंग्वेज और लैंग्वेज आइडियोलॉजीज बेसिकली होती क्या है। लैंग्वेज आइडियोलॉजीज हमारे लैंग्वेज के बारे में कुछ बिलीफ्स होते हैं, कुछ नॉर्म्स होते हैं, कुछ वैल्यूज़ होती हैं लैंग्वेज की जो एक किसी भी लैंग्वेज से रिलेटेड हमारे माइंड में होती हैं। और लैंग्वेज और आइडेंटिटी जो था इनका आपस में रेसिप्रोकल रिलेशनशिप है। लैंग्वेज आइडेंटिटीज में हमने ये स्टडी पढ़ा कि लैंग्वेज जब हम यूज़ कर रहे होते हैं तो उससे हम ये प्रेजेंट कर रहे होते हैं कि हु वी आर और हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये जो सेवन एट स्टेजेस हैं इनको आप एक दफ़ा जस्ट रीड कर लीजिएगा। ये जो यहाँ पे एब्रीवेशन बताई गई हैं ये वाली मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लैंग्वेज रीवाइटलाइजेशन आपको पता होनी चाहिए कि होती क्या है। और बाकी यहाँ पे आपने ये वाली कंडीशंस जो हैं ये याद कर लेनी है जो लैंग्वेज शिफ्ट के लिए ज़रूरी है किसी भी सोसाइटी के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।